बच्चों, आज हम हमारी हिंदी व्याकरण का जो पहला टोपिक है भाशा उसके बारे में सिखेंगे ठीक है? आप सब लोग जानते हैं कि मनुश्य एक सामाजिक पराणी है और हमें अपने भाव और विचारों को प्रकट करने या दूसरों के भाव और विचारों को समझने के लिए किसी माध्यम के आवश्यक्ता होती है और वही माध्यम हमारा भाशा कहलाता है ठीक है? तो सबसे पहले हमारा question है भाशा किसे कहते हैं पहला question क्या है भाशा किसे कहते हैं इसको मैंने जितना ज़्यादा छोटा हो सकते था उतना ज़्यादा छोटा करके लिखा है अपनी बात दूसरों को समझाना भाशा कहलाता है अर्थार्थ हमारे जो मनोभाव हैं उनको दूसरों को समझाना क्या कहलाता है भाशा कहलाता है ठीक है अब आते हैं हमारे भाशा के जो दूसरा नमर कोशन है भाशा के कितने रूप होते हैं हिंदी भाशा में भाशा के तीन रूप होते हैं ठीक है इन तिन रूपों में सबसे पहले जिसका number आता है वो है मोखिक भाशा सबसे number one पे क्या आता है मोखिक भाशा number two पे आता है लिखित भाशा और number three पे क्या आएगा सांकेतिक भाशा अब मैंने इनकी definition नहीं लिखी है मैं बोल देती हूँ अगर आप लिखना चाहे तो लिख सकते हैं मोखिक बाशा का अर्थ क्या होगा मोखिक से हमें यहां पर आवाज आ रही है मुक्स की ठीक है अपनी बात बोल कर दूसरों को समझाना मोखिक बाशा कहलाता है दुबारा से मैं बोलती हूँ अपनी बात बोल कर दूसरों को समझाना मोखिक बाशा कहलाता है नमबर टू पे या नमबर दो पे आती है हमारी लिखित बाशा इसकी हम पर यह बाशा कैसे करेंगे अपनी बात लिख कर दूसरों को समझाना लिखित बाशा कहलाता है अब जो हमारी तीसरे नंबर की है संकेतिक भाशा देखर, पहले अक्षन इसके पहजान हो रही है, अपनी बात इश्यारों से दूसरों को समझाना संकेतिक भाशा कहलाता है, हम अपने दैनिक जीवन में इन तिनों परकार की भाशाओं का प्रियोग करते रहते हैं, ठेक है अब हम इन सब के बारे में विस्तार से पड़ेंगे यह तो इसका बेसिक था संसार में अनेक भाशाएं बोली जाती हैं आप सबी जानते हैं पूरा जो विश्यव है वहाँ पर सब को अपनी बात दूसरों को समझाने के लिए या उनकी बात समझने के लिए भाशा का परियोग करते हैं तो हर अक्षेतर में या हर देश में अलग-अलग तरी किसे भाशाएं बोली जाती हैं जैसे कि अंग्रेजी फ्रेंच जर्मन जापानी चीनी रूसी चेक स्पेनिश आदि जो हमारी अंग्रेजी भाशा है वह अंतर राष्ट्रिय भाशा है अब अंतर राष्ट्रिय का अर्थ क्या होगा देखो अंग्रेजी भाशा को पूरे विश्व के किसी भी देश में समझाया बोला जाता है इसलिए इस भाशा को अंतर राष्ट्रिय भाशा का दरजा दिया गया है ठीक है या फिर इस तरीकी से भी हम समझ सकते हैं कि पूरे विश्यों में जो उंग्रेजी भाषा बोलने वाले लोग ज़्यादा है आगे अब हम भारत की बात करते हैं भारत में पढ़ीवे बोले जाने वाली प्रमुक जो भाषाएं हैं उनमें सबसे पहले है हिंदी, बांगला, मराठी, तमिल, उडिया, आदी वैसे तो भारत के अंदर बहुत सारी भाषाएं बोली और समझे जाते हैं लेकिन ये जो है कुछे प्रमुक या मुख्य रूप से बोले जाने वाली भाषाएं हैं ठीक है भारत की राष्ट्र भाषा हिंदी है अब देखो राष्ट्र भाषा उपर हमने पढ़ा था अंतर राष्ट्र भाषा का अर्थ हство कि स रूफ में लेंगे देखो भारत के अंदर सबसे ज़्यादा जो बोलने वाली भाषा है वह भारत शरकार के अंदर जितने भी कानूनिक काम जो होते हैं वह सब लिड़ा zijn जाते हैं यह नहींनी भाषा का परियोगोग जितने सरकारी कार प्रमुख अक्षेत्रों की भाशाएं या बोलिया अब भारत में वैसे तो अनिक भाशाएं बोली जाती हैं लेकिन मुख्या रूप से कुछ ऐसे अक्षेत्र हैं जहां पर अकुछ वह बहुति हैं वो ज्यादा प्रचलित हैं, उनके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे भारत के जो पस्चमी भाग है, पस्चमी भाग में बोले जाने वाले कौन-कौन सी भाशा है ब्रज भाशा, खड़ी बोली, हर्यानवी, बुंदेली और कनोजी ये जो भाशा हैं भारत के पस्चमी भाग में बोली जाती हैं अब दूसरे नमबर पे आता है भारत के पूर्वी भाग में कौन-कौन सी बोलियां जो हैं मुख्य रूप से बोली जाती हैं, इनमें सब से पहले नमबर पाती है अवधी, बगेली और चतिसगडी, ये मुख्य बाशा हैं पूर्वी भारत के अब नमबर आता है हमारा राजस्तान का, राजस्तान में जो है मारवाडी, मेवाडी और जैपुरी भाशा बोली जाती है बिहार के अंदर भोजपुरी, मगही, मैथीली और अंगी का भाशा बोली जाती है अब आता है हमारा पहाडी अक्षेतर, पहाडी अक्षेतरों में जो बोले जाने वाली मुख्य बाशाएं हैं वो है मंडियाली, गडवाली और कमाउनी अधर तो, अनेप भाशा है है भारत में परचलन में हैं लेकिन लेकान सभी भाशा भारत हैं के बारे में मैंने आपको बताया का transmis, अब आते कैं कुछ इंपोड़न्ट्रस जो नोट्स हैं हिंदी भाशा के बारे में वो आगे दिये गए हैं यह हमारे, जिभी प्रफटिशन जो एक्जाम होते हैं उनके अंदर इनका महत्पुन योगदार रहता है हिंदी के कुष्चिन होगा सबसे पहले हमारा कुष्चिन है लुमेन है हिंदी को 14 सितंबर 1999 को राज भाषा का रूप दिया गया या दरजा दिया गया हिंदी भाषा को राज भाषा का दरजा कब दिया गया 14 सितंबर 1999 को धिक है सम्मिधान के अनुछेद 343 से 351 में यह कहा गया है कि भारत संग की राज भाशा हिंदी और लिपी देवनागरी है देखो जो हमारा समिधान है उसके अनुछेद 343 में 343 से 351 में ये बात कही गई है कि भारत संग की राज भाशा हिंदी और लिपी कुन सी है देवनागरी है अब इन सब में एक अलग जो वर्ड आया हुआ है लिपी अब ये लिपी कहा है देखो लिपी होती है किसी भी भाशा के लिखने के धंग को किसी भी भाशा के लिखने के धंग को हम क्या कहेंगे लिपी कहते हैं ठीक है, जैसे कि हिंदी भाषा की लिपी देवनागरी है, अंगरेजी भाषा की लिपी रोमन है, पंजाबी भाषा की लिपी गुरु मुखी है, और उर्दु भाषा की लिपी फार्सी है, ठीक है? अब प्रत्थम राज भाषा आयोग का गठन 7 जून प्रत्थम जो राज भाषा आयोग जो था हमारा उसका गठन कब किया गया था देखो प्रत्थम राज भाषा आयोग का गठन 7 जून 1955 में किया गया था ठीक है इसके प्रत्थम अध्यक्षी बी जी खेर थे किसके अध्यक्षी राज भाषा आयोग के और इसका गठन कब हो था 7 जून 1955 में भाषा के आधार पर बना पहला राज्य आंदर प्रदेश था अब देखो ये भाषा के आधार पर कैसे बना भारत के अंदर अलग अक्षेतर में अलग अलग भाषा हैं बोलने वाले लोग रहते हैं तो जिस अक्षेतर में एक भाषा जो है जादा बोलने वाड़े लोग थे उस अक्षेतर को उसी भाषा के अधार पर बनाया गया जैसे कि अंदर परदेश में जो है ते लोग भाषा जो बोलने वाड़े लोग सबसे जादा थे इसलिए भाषा के अधार पर बना पहला राज जो आंदर प्रदेश कब बना था 1953 में यह बहुत ही ज्यादा important question है कई बार पेपरों में आता है अब देखें विशव में 12 भाषा परिवार हैं पूरे जो विशव में जितने भी भाषाइं बोली जाती है उनके वह कितने भावों में 12 भाषा परिवारों में बटी हुई है और भारत के अंदर चार भाषा परिवार है ठीक है भारत के अंदर कितने भाषा परिवार है चार भाषा परिवार है अब देखो जो भारत के अंदर चार जो भाषा परिवार है उनके बारे में अब पढ़ेंगे इन चारो भाशा परिवारों में मुख्धा रूप से दो भाशा परिवार आते हैं मैंने इनको निशान विलाके रखा है वो पहला है भारवपिय दूसरा है दरविड तीसरा है आस्ट्रिक चोथा है चीनी तीब्वति अब देखो भारवपिय जो भाशा परिवार है उसमें जो कितने परतिशत लोग जो हैं इस भाषा परिवार के अंतर गताती हैं तो वो है 73 परतिशत लोग भारोपिय भाषा परिवार के अंतर आते हैं ये भाषा बोलने वाड़े हैं दिरावड भाषा परिवार के अंदर 25 परतिशत लोग आते हैं या 25 जो है और चीनितिविति जो है एक पॉइंट 10 प्रतिंशत और चीनितिविती है जीरो पॉइंट साथ प्रतिशत भारत में मुख्या रूप से यह दो वाशा परिवार हैं अब आगे भारत की सबसे पुरानी भाषा है सन्ज्दै आप सभी को पता है भारत के अंदर जितने भी हमारे वेद और पुरान है उन सब की भाषा क्या थी संस्कृत थी तो सभी भाषाओं की जन्यनी किसे माना गया है संस्कृत भाषा को माना गया है तमिल नटमल्यालाम तेलगु का जिनम संस्कृत से हुआ है देखो जो तमिल है कंदमल्यालाम तेलगु का जिनम कौण सी भाषर से हुआ ये द्रविडभाशा परिवार में आती है जो हमारे नमबर टू पर था द्रविट भाशा परिवार अब कश्मीरी पंजाबी गुजराती मराथी मनीपूरी असमिया बांगला पूडिया आदी भारोपिय भाशा परिवार में आती हैं देखो जो सबसे ज़्यादा जिस भाशा परिवार में बोले जाने वाले लोग हैं वो कुण से हैं भारोपिय भाशा परिवार जो है सबसे ज़्यादा लोग बहुत हैं और इन में कॉन से भाशा हैं आती हैं कश्मीरी, पंजाबी, गुजराती, मराथी, मनेपूरी, असमिया, बंगला, उडिया, आदि तो आज इस टोपिक में हम इतना ही करेंगे, आगे हम अपनी अगली क्लास में पढ़ेंगे, जो व्याकन हिंदी व्याकन की होगी, धन्यवाद